BJP को हराने के लिए इन तीन मॉडल पर तो काम करना होगा। कई सारे मित्र आप कमेंट सेक्शन में कहेंगे देखो BJP को हराने के लिए कितना बेताब हो रहा है। नहीं दोस्त, मेरे चाहने ना चाहने से कुछ नहीं होगा, सिर्फ आपको एक पर्सपेक्टिव और आपको कई सारी संभावनाओं को आपको दिखाना है ताकि विश्लेषण करते समय आप मेरी कही गई बातों का भी ध्यान रख सके। इस video में आपको बहुत कुछ नया सीखने को मिलेगा और arvind kejriwal 2024 के PM का चेहरा क्यों नहीं हो सकते उसकी भी वजह मैं आपको बताऊंगा, और हो सकते हैं तो उसकी भी वजह मैं आपको बताऊंगा। हर एक पर्सपेक्टिव, हर एक एंगल आपको ini news india देने जा रहा है। Subscribe कीजिए और मोन्टाज देखिए और video को शुरू करता हूं। Video की शुरुआत करूं उससे पहले एक फैक्ट मैं आपको टाइम्स ऑफ इंडिया का दिखा देता हूं। उत्तर प्रदेश में भाजपा ने सात सीट ऐसी हैं जिसमें वो 200 वोटों से जीती है, 23 सीट 500 वोटों से, उनचास सीट 1000 वोट से, जबकि 86 सीट सिर्फ 2000 वोटों के अंतर से जीती है। चलिए अब अपनी video शुरू करता हूं। एक बात आपको भी समझ में आ गई होगी, कांग्रेस को अगर अपने आप को जिंदा रखना है तो उसकी कमान एक ऐसे नेता को देनी होगी जिसमें निर्णय लेने की क्षमता के साथ-साथ एक दूरगामी, एक दूरदृष्टि भी हो। किसका नाम दिमाग में आता है कमेंट में बताइए ना। अभी तक विपक्ष के पास कोई ऐसा नेता नहीं हुआ है जो मोदी का मुकाबला कर सके। 2024 में मोदी और भाजपा का तिबारा लौटना साफ-साफ दिखाई मुझे दे रहा है, बशर्ते अगर narendra modi की सरकार आपातकाल जैसी कोई भयंकर भूल कर देगी तो जनता सबक सिखा देगी। लेकिन यहां पर भी याद रखिएगा, अगर मोदी जी ऐसी भूल कर भी देते हैं तो विपक्ष के पास कोई जयप्रकाश नारायण जैसा कोई नेता नहीं है जो सारे विपक्ष के दलों को एक साथ मंच पे ला सके। विपक्ष दमदार कैसे बने? यदि arvind kejriwal, अखिलेश यादव, ममता बनर्जी को पहल करनी पड़ेगी इस, इस चीज के लिए। यदि ये तीनों जुड़ जाते हैं तो क्या-क्या होगा? महाराष्ट्र, Punjab, झारखंड, बिहार, उड़ीसा, केरल, तमिलनाडु, कर्नाटक, कश्मीर आदि प्रांतीय पार्टी के नेता भी इनसे जुड़ सकते हैं। इससे क्या होगा कि समस्त गैर भाजपा पार्टियों के वोट मिलकर के आज भी देश में भाजपा से कई गुना ज्यादा भी हैं। देखो 2019 के चुनाव में 91 करोड़ मतदाताओं में भाजपा को कितने वोट मिले थे? लगभग 23 करोड़ वोट मिले थे, यानी कि 68 करोड़ मतदाताओं को अपनी तरफ खींचने की क्षमता इस समय देश के किसी नेता या किसी एक पार्टी के बस में नहीं है। यदि कोई गठबंधन बन जाता है या महागठबंधन बना भी लेता है तो उसका सफल होना मुझे असंभव क्यों लगता है? क्योंकि इस गठबंधन के पास चुनाव लड़ने के लिए कोई जबरदस्त मुद्दा नहीं है। मैं थोड़ा पीछे जाना चाहता हूं। देखो UP में भाजपा की जीत के धार्मिक समीकरण का काउंटर अगर इन लोगों के पास नहीं होगा तब तक समस्या बनी रहेगी। लेकिन लोग कहते हैं कि काउंटर देना है तो इन तीन बातों पे ध्यान देना पड़ेगा। पहली बात, एक्सपर्ट्स कहते हैं कि अधिकांश विपक्षी पार्टियों को एक सॉफ्ट हिंदुत्व को अपनाना पड़ेगा और इस आधार पर भाजपा को पराजित किया जा सकता है। दूसरी बात कहते हैं कि भाजपा के हिंदुत्व के मुद्दे पर कुछ बोलने की जगह पर अन्य मुद्दे के आधार पर चुनाव लड़ा जा सकता है और उसको भाजपा को पराजित किया जा सकता है। तीसरी बात कहते हैं कि भाजपा के हिंदुत्व की विचारधारा का सीधा मुकाबला किया जाए और उसे पूरी तरह से खारिज किया जाए। तीसरी बात को अगर मैं आगे बढ़ाऊं तो हम ये भी कह सकते हैं कि आरएसएस भाजपा के हिंदुत्ववादी विचारधारा को चुनौती देने का मतलब है कि उसके वर्ण जातिवाद, पितृसत्तात्मक और वर्गीय रूप को उजागर करना और उसको चुनौती देना। अब कितना सफल हो पाएंगे, नहीं हो पाएंगे, देखने वाली बात है। देखिए दोस्त, ग्रैंड अलायंस अगर हो भी जाता है, है ना, सब चीज फिट अगर आके बैठ जाती है, तो क्या कांग्रेस इन ग्रैंड अलायंस करने वाले नेताओं की शर्तों पे काम करेगी या उन शर्तों को मानेगी? एक बहुत बड़ी दुविधा है। लेकिन एक बात बिल्कुल तय है कि Punjab के रिजल्ट आने के बाद केजरीवाल के बिना अलायंस अधूरा ही माना जाएगा। केजरीवाल में सारी खूबी होने के बावजूद मैंने गिनाई भी थी, 2024 में संभवतः पीएम फेस ना बनने के कुछ कारणों पर हमें बात कर लेनी चाहिए। फिर आगे बात करेंगे कांग्रेस की, पहले बात करते हैं केजरीवाल की। देखिए, ममता केसीआर विपक्ष की ओर मुख्य खिलाड़ी बनने का दावा लगातार ठोके जा रहे हैं। अगर पूरे विपक्षी खेमे में देखा जाए तो एकमात्र राष्ट्रीय पार्टी कौन है? वो कांग्रेस है, और वह अपना रुतबा यूं ही तो नहीं छोड़ देगी, आएगी arvind kejriwal को प्रोजेक्ट करेगी, ये तो मतलब अकल्पनीय बात है ना। आम आदमी पार्टी राज्य के लिहाज से महज 20 लोकसभा सीट पर असरदार होगी। ममता के पास 42 सीटों का असर होगा। यहां तक कि कांग्रेस और छत्तीसगढ़ में भी कुल मिलाकर के 36 सीटें हैं। आप अभी तक विधानसभा चुनाव के प्रदर्शनों को लोकसभा जीतों में बदलने में नाकाम रही है। दिल्ली में अभी तक ये एक भी सीट नहीं जीत पाई है। Punjab में 2014 के 4 से गिरकर के यह 2019 में 1 पर आ गई थी। गुजरात विधानसभा में प्रदर्शन भर पर निगाह रखनी होगी, वह भी तब अगर केजरीवाल गुजरात के दो तरफा मुकाबले को त्रिकोणीय बना पाए। कांग्रेस का 4 राज्यों में शासन है, 2 में वो सीधे सत्ता में है और 2 में गठबंधन के साथ जूनियर साझेदार के रूप में है। लेकिन पार्टी 15 राज्यों में प्रमुख खिलाड़ी के तौर पर है, जिसमें आप कह सकते हैं कि नेक टू नेक फाइट दे रही है। 7 राज्य कौन कौन से? अरुणाचल प्रदेश, छत्तीसगढ़, गुजरात, हिमाचल, मध्य प्रदेश, राजस्थान और उत्तराखंड में कांग्रेस और भाजपा के बीच सीधा मुकाबला है और इन राज्यों में तकरीबन लोकसभा की 102 सीटें आती हैं। ध्यान रखिएगा, ऐसे कई तमाम सीटें हैं जहां पर कांग्रेस और भाजपा की सीधी लड़ाई लोकसभा में दिखाई देती है। मोदी का विकल्प बनने की केजरीवाल की महत्वाकांक्षा कम से कम 2024 के लिए हम कह सकते हैं फिलहाल दूध की कौड़ी लगती है। हो सकता है कि केजरीवाल अगर कदम दर कदम दर कदम अगर आगे बढ़ाते हैं तो थोड़ा वक्त लग जाएगा और 2024 में ऐसा तभी कर पाएंगे अगर कांग्रेस उनको आगे करेगी, यानी कांग्रेस arvind kejriwal को आगे करेगी और arvind kejriwal प्रधानमंत्री बन जाएंगे। ऐसा लग रहा है कि स्क्रिप्ट तो सिर्फ arvind kejriwal लिख, लिख रहे हैं। अब मैं इस बात को थोड़ा फ्लिप कर लेता हूं, यहां कांग्रेस प्रोजेक्ट करेगी तभी कोई दूसरा व्यक्ति प्रधानमंत्री बनेगा। अब सवाल उल्टा करते हैं कि उत्तर प्रदेश में दरकिनार हो चुकी कांग्रेस क्या अब राष्ट्रीय स्तर पर भी किसी गैर भाजपा पार्टी के हाथों साइडलाइन दरकिनार कर दी जाएगी? यह अब दिलचस्प बन जाएगा। इस सवाल पर अब विचार करना कांग्रेस के लिए बहुत जरूरी हो गया है। राष्ट्रीय स्तर पर भाजपा के खिलाफ वैकल्पिक गठबंधन की धुरी बनने और अन्य विपक्षी दलों के बीच अपनी स्वीकार्यता बढ़ाने के लिए कांग्रेस के लिए बहुत ज्यादा जरूरी हो गया है कि वह 5 राज्यों के विधानसभा चुनाव में अच्छा प्रदर्शन करती, खास करके इसीलिए कि ममता बनर्जी या फिर तेलंगाना के मुख्यमंत्री के चंद्रशेखर राव विपक्षी एकता की जो कोशिशें कर रहे हैं, लगातार जो कोशिशें कर रहे हैं, उनमें कांग्रेस को अलग थलग रखने के इरादों की झलक साफ तौर पे मुझे दिखाई देती है और आपको दिखाई देती होगी। अब ऐसी कोशिशें लगातार अब तेज होने जा रही हैं।
और कांग्रेस की जो तोल मोल भाव वाली क्षमता है उसमें गिरावट आपको देखने को मिलेगी। विपक्षी दलों के बीच अपनी स्वीकार्यता के संकट से ज्यादा बड़ा संकट कांग्रेस का अपने अंदरूनी संकट है। जी ट्वेंटी थ्री जैसे पांच राज्यों में बुरी तरह हार जाने के बाद, आप कहें तो पिट जाने के बाद, कांग्रेस आला कमान को अब जी ट्वेंटी थ्री को झेलना होगा। अब जी ट्वेंटी थ्री के हम PRIYANKA GANDHI के नाम पे मुहर लगाएगा नहीं लगाएगा तो आने वाला वक्त बताएगा। लेकिन कांग्रेस का नेतृत्व जिस तरह अनिर्णय और दुविधाग्रस्त मानसिकता का शिकार है, अगर वह जल्दी ही उससे मुक्त होकर के अपनी आंतरिक समस्याओं को नहीं सुलझा पाता है तो वह एक तरह से प्रधानमंत्री narendra modi के लिए कांग्रेस मुक्त भारत के सपने को साकार करने में खुद ही एक मददगार मानी जाएगी। अब वही है ना कि कांग्रेस अब आत्ममंथन, आत्मचिंतन कितना कर पाती है कि जनता को वो ये सोचने पे मजबूर कर दे कि अब देश को विकल्प मिल चुका है, उस पर भरोसा जगा सके। ऐसी क्या रणनीतियां कांग्रेस की तरफ से होंगी? अगर नहीं होंगी तो अलायंस अगर होगा तो उसके मुद्दे क्या होंगे? अगर जब तक आपके पास मुद्दे ठोस नहीं होंगे तो आप BJP को टक्कर नहीं दे सकते हैं। जो तीन बातें मैंने बताई, अगर अलायंस नहीं भी होता है तो अलग-अलग पार्टी अगर इस तरह से करेंगी तो BJP को डेंट लगा सकती है। कुल मिलाकर के सारा एनालिसिस आपके सामने खोल के रख दिया। इस video को तीन व्हाट्सएप ग्रुप में शेयर करके फैला दीजिए और INI NEWS INDIA की जर्नलिज्म को सपोर्ट करने के लिए यूट्यूब और पेटीएम मेंबरशिप जरूर लीजिएगा। डिस्क्रिप्शन में लिंक है। जय हिंद, वंदे मातरम। Stay updated, stay educated, सत्यमेव जयते। नमस्कार।